हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। Ruby Ka Zaika के bachelorspecial recipe में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको 3 तरह का चीला बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले उसकी प्रिपरेशन हम करते हैं। इसके लिए हमने एक बॉल लिया है, एक कटोरी सूजी ली है, ये सूजी का चीला है। एक कटोरी सूजी में हाफ कटोरी से भी कम ये गेहूं का आटा है, इसे मिक्स करेंगे। नमक ऐड करेंगे, नमक तो आप अपने टेस्ट के अनुसार डालेंगे। हरी मिर्च है ये कटी हुई, बारीक कटे हुए प्याज हैं, धनिया है। इस बैटर को तैयार करने के बाद हमें 5 मिनट के लिए रेस्ट देना है, इसीलिए हमने इसे पहले बैटर बना के इसको रख दे रहे हैं। फिर मैं आपको दूसरी चीला बनाना बताऊंगी। ये देखिए, ये बैटर तैयार हो गया है इस तरह से। इसे अब हम 5 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखना है, तो इसे अब हम रख देते हैं ढककर। अब हम दूसरे चीले की तैयारी करते हैं। अब हम सिर्फ आटे का चीला बनाएंगे। अभी एक बाउल हमने आटा ले लिया है। ये बिल्कुल सिंपल है, बस आटा और नमक से ये चीला तैयार हो जाएगा और इसको रेस्ट भी नहीं देना है। इस तरह से फटाफट घोलें और इसे बना लें। तो ये देखिए, घोल हमारा तैयार हो गया। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि इसमें लम्स ना रहे। तो अब इसे भी हम साइड कर देते हैं, तीसरे की तैयारी कर लेते हैं। अगर बहुत सारे लोगों को मीठा पसंद होता है तो meethacheela बना सकते हैं। उसके लिए भी हमने थोड़ा सा आटा लिया है। इसमें अब हम चीनी मिक्स कर देंगे। इसको भी पानी से घोल बना लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मिक्स करते हुए इसका घोल तैयार करना है। लम्स नहीं होना चाहिए। ये देखिए, इसका भी घोल तैयार हो गया। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ये झटपट सी बन जाएगी। इसको रेस्ट देने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन हमने जो पहले से अभी सूजी का बना के रखा था बैटर, पहले मैं इसका स्टार्ट करती हूँ बनाना। ये देखिए, सूजी का हमने जो बैटर तैयार करके रखा था, तो सूजी फूलने के बाद ये पानी सोख लेता है अपने अंदर, इसलिए थोड़ा और पानी हम डालेंगे। बहुत गाढ़ा है इसका बैटर। थोड़ा सा एक चम्मच और पानी डाल के इसे मिक्स कर देंगे।
ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत कम टाइम में बनने वाला है। आप लोग इसे जरूर ट्राई करें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाइए। तो चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये तवा हमने चढ़ा दिया था, तवा गरम है, इसमें हमने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। बिल्कुल कम तेल में बनने वाला ये नाश्ता है, ये हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। तो अब इसके डालेंगे। अब इस तरह से इसे हम फैला लेंगे। ये बिल्कुल चटपटा सा होता है। इसके अलावा भी आप लोगों को और जो वेजिटेबल्स पसंद हो, जैसे कैप्सिकम है, गाजर है, इसे भी आप लोग इसे इसमें डाल के बना सकते हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी हो जाएगा आपका नाश्ता। इस तरह से हमने इसे फैला दिया है और हाई फ्लेम पे ही रखा है। जब एक तरफ से ये लाल हो जाएगा तो इस तरह से यहाँ से ऐसे करने से ये छोड़ने लगेगा तवा, तब हम इसे पलट देंगे। 2 मिनट लगेंगे इसे होने में, गोल्डन कलर होने तक इसे पकाएंगे। अब इसे हम पलट देते हैं। इस तरह से ये निकल रहा है। इधर से भी ऑयल थोड़ा डाल देंगे। ज्यादा तवा गर्म हो गया था इसलिए हमने इसे अब लो पे कर दिया है। ज्यादा जब गर्म हो जाए तवा, जलने लगे तो लो पे कर दीजिए। लो और मीडियम के बीच में ही ये तैयार हो जाएगा। बहुत ज्यादा क्रिस्पी बनाना है तो लो पे रखिए इसे। इसे इस तरह से दबाते हुए हम पका लेंगे ताकि बराबर से चारों तरफ से ये पक जाए। तो अब देखिए इधर भी हमारा कितना अच्छा सा कलर हो गया है, गोल्डन कलर का हो गया ये। इस तरफ इस साइड में थोड़ा सा कच्चा सा दिख रहा था, इसलिए हम इसे इस तरह से दबाते हुए इसे घुमा घुमा के पका लेंगे। एक बार इसे जरूर आप लोग ट्राई करें, ये बहुत ही चटपटा सा नाश्ता होता है।
1 टेबलस्पून तेल डालकर इसमें अब हम ये बैटर को डालेंगे और इसे अब अच्छी तरह से चारों तरफ फैलाते हुए गोलाई में फैला लेंगे और फ्लेम को लो रखेंगे, हाई करना नहीं है वरना ये जल जाएगा नीचे से।
अभी बिल्कुल सिंपल वाला जो है, सिर्फ आटा और नमक का घोल जो हमने तैयार किया है। अब हाई करेंगे और एक तरफ पकने तक इसे पकने देंगे।
ये देखिए दूसरा चीला भी हमारा रेडी हो गया है। इसका कलर कितना अच्छा सा आया है। तीसरे तरीके वाला जो मीठा है, जिन्हें मीठा पसंद है वो मीठा बना सकते हैं। अब हम तीसरा वाला बना रहे हैं। इसे लो फ्लेम पे रख के पकाना है। चीनी वाला है, थोड़ा ये चिपकता है, इसलिए आराम से इसे पूरा पक जाने पर ही आप लोग पहले इस तरह से अंदर डाल के देख लें कि पूरा अलग हो रहा है, तवा छोड़ रहा है, तब इसे पलटें, वरना ये टूट जाएगा। नमकीन में भी अगर आप लोगों को बनाना है तो पलटने में जल्दी ना करें, एक तरफ पकने दें, वरना ये टूट जाएगा, फिर वो अच्छा नहीं होगा। और ये नमकीन बनाने के लिए रिफाइन ऑयल ज़रूरी नहीं है। अगर आप लोगों के पास मस्टर्ड ऑयल है तो मस्टर्ड ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन हाँ जो मीठा वाला है उसके लिए रिफाइन ज़रूरी है। रिफाइन ऑयल में बनाइए या घी में बनाइए, मस्टर्ड ऑयल में ये अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए अब पक गया दोनों तरफ से। इधर से पहले सिक गया था, पलट दिया था हमने, इस साइड भी पक गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए चीला हमारा 3 तरह का तैयार है। ये सिर्फ नमकीन है, आटा और ये नमक का है ये, और ये सूजी का है, और ये meethacheela है। 3 तरह का चीला है। आप लोगों को जो पसंद है इस तरह से बनाइए और खाइए, एंजॉय कीजिए। अगले वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।